तुशार जी, योगेंद्र यादव जी, स्टेज पे, कैसे बोलें, मैं नॉर्मली वरिष्ट नेता बोलता हूँ, बढ़ स्टेज पे, एमिनेंट परसिनलिटीज, सोशल अक्टिविस्ट्स, और यहां हॉल में आप सब जो आए हैं, आपका यहां बहुत-बहुत स्वागत, नमस्कार, मैं आपसे दू तीन चीज़े कहना चाहता हूँ, पहली चीज, यात्रा के बारे में, और जो मेरा, अब पिछले, डेर साल का जो एक्स्पिरियंस रहा है, पिछले साल हम भारच चोड़ो यात्रा पे निकले, चार हजार किलोमेटर चले, कन्या कुमारी से कश्मीर, और हम सब को, मुझे तो पहली बार, हिंदुस्तान को नज़दीकी से देखने का मौका मिला, मेरे दिमाग में एक हिंदुस्तान था, एक इंप्रेशन था, और जैसे ही मैं चलना शुरू किया, वो इंप्रेशन तूटता गया, तूटता गया, बदलता गया, बदलता गया, बदलता गया, और अंत में जब मैं कश्मीर पहुंचा मेरा realization ये था कि जिस चीज़ को मैं हिंदुस्तान मानता था वो actually हिंदुस्तान था ही ने वो मेरे imagination का हिंदुस्तान था un-informed हिंदुस्तान था और ये जो मैं हिंदुस्तान भारत चोड़ो यात्रा में जिसको देखा है ये भी एक प्रकार से una-ined-formed हिंदुस्तान है ये पहले वाले हिंदुस्तान से बहतर informed है ये भी हिंदुस्तान की समझ नहीं है superficial है मगर उस यात्रा में दो चीजें बड़ी clear थी एक कि हिंदुस्तान नफरत का देश नहीं है महबबत का देश है और इस देश में इसके डियने में रिस्पेक महबबत ये बहुत गहरा है तो चलते चलते मेरे दिमाग में ये सवाल आना शुरू हुआ कि अगर ये नफरत का देश नहीं है ये पहला देश है जिसने इंडिपेंडन्स की लड़ाई महबबत से लड़ी और कोई देश है ये नहीं मतलब कहते हैं कि सिविल राइट्स मूव्मेंट गांधी जी की फिलोसोफी उसने गांधी जी की फिलोसोफी का प्रयोग किया मगर जो उनको डाइरेक्शन किस ने दिया उनको डाइरेक्शन गांधी जी ने दिया हिंदुस्तान ने दिया साउथ आफरिका में मैं गया था मंडेला जी ने मुझे यही कहा कि हमें जो औजार दिये गए हमारी freedom struggle के जो अजार दिये गए वो आफरिका के अजार नहीं थे वो आपके अजार थे हिंदुस्तान के अजार थे और वो अजार हमें गांधी जी ने दिये तो जब मैं चल रहा था मैं मेरे दिमाग में सवाल आया कि अगर हिंदुस्तान मोहबत का देश है तो इसमें नफरत क्यों फैल रही है क्योंकि इतना असान नहीं होना चाहिए नफरत को फैलाना हम कहते हैं बी जे पी नफरत फैलाती है बट कोई ना कोई foundation तो होगा कोई नो कोई basis तो होगी इस नफरत की तो ये मेरे ये सवाल मेरे दिमाग में था और आस्ते आस्ते मुझे बात समझ आने लगी कि नफरत का कारण अन्याए है कि ये देश में गरीबों के साथ किसानों के साथ दलितों के साथ महिलाओं के साथ युवाओं के साथ सब के साथ हर रोज अन्याए होता रहता है दो तीन परसेंट लोग है इस देश में जिनको न्याए का एकसेस मिलता है दो तीन परसेंट जादा से जादा पाच परसेंट लोग हैं उनके लिए कौर्ट्स काम करते हैं उनके लिए सरकार काम करती है सारी इंस्टिटूशन में उनके लिए जगह है पर अगर हम नबे परसेंट लोगों को देखें उनके साथ 24 घंटा अन्याए हो रहा है 16 लाग करोड रुपए 20-25 लोगों का कर्जा माफ हुआ GST का पैसा है जनता का पैसा है किसानों का पैसा है मगर किसानों का एक रुपिया माफ नहीं होता है और मैंने सरकार के अंदर से देखा है जब हमने किसान कर्जा माफ माफी की बात उठाई जब हम सरकार में थे तो रिस्पॉंस मिला कि ये ठीक नहीं है इससे किसान आलसी हो जाएगा मनरेगा से गरीब यक्ति की आदत बिगड़ जाती है मतलब वो काम कर रहा है उसको आप उस काम के लिए पैसा दे रहे हो और उसकी आदत बिगड़ रही है और दूसरी तरफ बीस पच्चिस लोग है उनका सोला लाग कड़ोर रुपय माफ हो रहा है उनकी आदत नहीं बिगड़ रही वो उसको पता नहीं विकास कहते हैं डिवेलप्मेंट कहते हैं प्रोग्रेस कहते हैं पता नहीं क्या कहते हैं तो अगर आप हिंदुस्तान के धन को देखें और उसको ट्रैक करें तो आपको देखेगा कि ये जो सुने की चिडिया कही जाती है इसका पूरा का पूरा धन किसानों से युवाओं से दलितों से आदिवाचियों से पिच्चरों से छीन कर ये बीस, पच्चीस, पचास, दोसौ कितने लोग हैं ज़ादा नहीं है इनके और फनल होता है तो इसलिए हमने दूसरी यात्रा में नियाई शब जोड़ दिया और इस यात्रा में हमारा फोकस उस पे था कि किस परकार का अन्याय हो रहा है और हर कदम पे स्टूड़न्स के पेपर लीक हो रहे है किसान को MSP नहीं मिल रही मजदूर को मिनिमूम वेज नहीं मिल रही छोटे भी अपारियों को GST से दवाया जा रहा है मतलब हर स्टेप पे, हर कदम पे लोग आ रहे थे कह रहे थे हमारे साथ ये हो रहा है मगर combined consciousness नहीं है एक व्यक्ति कह रहा है मेरे साथ अन्याय हो रहा है मेरे पास छोटे भी अपारियों आए गुजुरात में उन्होंने कहा कि GST से, नोट बंदी से हमें बहुत छोट लगी मगर उसी discussion में जो किसान के साथ हो रहा है वो उनको दिखनी रहा है वो देखी नहीं पा रहे है तो मेरे किलाब जो रहा है वो मुझे दिख रहा है मगर मेरे भाई के साथ जो रहा है मुझे दिखनी रहा है तो ये बहुत जरूरी बात है क्योंकि जब तक आप अपने भाई के साथ जो रहा है वो नहीं देखोगे तब तक कोई movement कड़ा नहीं हो सकता मैं जूडो करता हूँ और उसमें एक बड़ी इंट्रेस्टिंग चीज है उसमें जब उसमें जमीन पर गिरना पड़ता है फेका जाता है व्यक्ति को तो जब पहले व्यक्ति शुरू करता है तो वो अपने आपको प्रटेक्ट करने की कोशिश करता है जमीन पर गिरोगे तो फिर आप अपने आपकी रक्षा करते हो फिर थोड़ा अडवांस होता है फिर उसको बात समझ आती है वो जमीन की रक्षा करना शुरू कर देता है मतलब डोंट प्रटेक्ट यर्सेल्फ प्रटेक्ट दो मैट और बड़े मज़े की बात दिखती है कि जब आप जमीन को प्रटेक्ट करते हो तो अटोमेटिकली जमीन आपको प्रटेक्ट करती है तो मुवमेट कैसे बनती है मुवमेट जब बनती है जब मैं अपने दर्थ को छोड़ कर मेरे साइड में जो खड़ा है उसके दर्थ की रक्षा करना शुरू करता हूँ अटोमेटिकली वो मेरी रक्षा करेगा उसको करना ही पड़ेगा तो ये एक mental leap की जरूरत है सब को दिख रहा है कि भई किसान को दिख रहा है मजदूर को दिख रहा है सब को दिख रहा है मगर एक दूसरे का दड़ नहीं दिख रहा किसी को मेरा experience है दूसरी यात्रा का आकरी बात देखिए आपने राहुल गांदी का नाम बहुत बाद लिया कांचा जी मेरे दोस्त हैं उन्होंने नारे भी दे दिये ये राहुल गांदी नहीं है ये हिंदुस्तान में कोरोणों लोगों की फीलिंग है उनमें से मैं एक हूँ और आप मेरे उपर फोकस कर देते हैं बट भारत जोड़ो यात्रा में मैंने अपने आखों से देखा मैं अकेला नहीं चल रहा था लाकों लोग चलेते मेरे साथ और एक्चली भारत जोड़ो यात्रा की स्ट्रेंथ राहूल गांदी नहीं था भारत जोड़ो यात्रा की स्ट्रेंथ वो बाकी लोग थे तो उन पे भी फोकुस होना चाहिए लड़ना हमें एक साथ है और ये हिंदुस्तान के दो एक्स्प्रेशन के बीच में लड़ाई है ये राहूल गांदी, मोधी, बीजेपी, कॉंग्रिस के बीच में लड़ाई नहीं है हिंदुस्तान के नेचर के अंदर दो आत्माएं हैं और ये उन दोनों आत्माएं के बीच में लड़ाई है एक आत्मा कहती है कि हिंदुस्तान बीच से चलाया जाएगा उपर से चलाया जाएगा और सारे लोग उपर देखके ओर्डर लेके इस देश को चलाएंगे और ये एक सोचने का तरीका है हिंदुस्तान में बहुत सारे लोग इसको मानते हैं एकसेप्ट करते हैं और एक दूसरा तरीका है कि हिंदुस्तान को डिसेंट्रलाइस तरीके से हिंदुस्तान के सब लोगों को सुनकर चलाए जाएगा जिसको हम अगर आप धार्मिक तरीके से बोलना चाहते हैं शिवकी बारात बोल लीजिए कि सब लोगों को जगे देके निर्णने लिया जाता है जैसे योगेंद्र यादव जी अभी बैठे हैं बड़ी इंट्रेस्टिंग बात आपको बताऊं तीन चार महीने पहले इन्होंने हमें का देखिये हमें ये जो गैरंटीज हैं हमें क्लियरली बता देना चाहिए देश को कि इंडिया संगठन इंडिया गटबंदन आएगा तो क्या करेगा और आज मैंने इंसे पूछा कि आप बताईए ये जो हमने गैरंटीज देश के सामने रखी हैं इससे आप खुश हैं तो इन्होंनों कहां मैं खुश हूँ मगर बहुत कियोटिक डिसकशन हुआ कियोटिक डिसकशन हुआ क्योंकि ये एक्चली कॉंग्रेस पार्टी की राहुल गांदी की खारगे जी की इंडिया गटबंदन की गैरंटीज नहीं है ये एक्चली हिंदुस्तान की आवाज है उसको हमने चुन चुन के चुन चुन के सुन सुन के निकाला है उसको रिफाइन किया है बीजे पी ये काम करी नहीं सकती क्योंकि उनका तरीका सेंट्रलाइज है उपर से बोलते हैं नरेंदर मोधी जी रेडार की बात करेंगे सब कुछ नरेंदर मोधी जी से निकलता है उनके विजन में और RSS के विजन में ग्यान एक व्यक्ति के पास है किसान के पास ग्यान ही नहीं है मजदूर के पास ग्यान ही नहीं है बेरोजगार युगा को कोई समझ नहीं है IIT के डिगरी है तो पूरी दुनिया को समझ गया ये थिंकिंग है तो इसके गिलाब हमारी लड़ाई हो रही है हिंदुस्तान का सबसे बड़ा साइंटिस्ट जितना उसमें ग्यान है उतना ही ग्यान हिंदुस्तान के किसान में है बस दूसरे तरीके का है मैं बिंगॉल गया और वहाँ पे वो महिलाए थी इसी यात्रा पे महिलाए थी वो बीड़ी बना रही थी उनके हाथ में जो स्किल थी बीड़ी बनाती थी वो उनके हाथ में जो स्किल थी मैंने अपनी जिन्दगी में कभी पहले नहीं देखी मैंने ट्राइ किया मतलब एक बीड़ी मतलब मैंने रोल करने की कोशिश की नहीं हो रही थी मुझसे तो वो सालों का मतलब सालों की स्किल हो और उसका इस देश में कोई आधर नहीं हो रहा उस महिला को आप financial support दीजिये उसकी मदद कीजिये Makin India उससे करवाईए और फिर देखे क्या मज़ा आता है तो ये दो अलग तरीकें की सोच की लड़ाई है इसमें हम सब एक साथ लड़ रहे हैं बहुत अच्छा लग रहा है और घबराने की कोई ज़रुवत नहीं है ये आप मत सोचिये की BJP आ गई Constitution को खतम कर देंगे ये कर दें कुछ नहीं इनमें इतना दम नहीं है ये नहीं कर सकते है ये इन्होंने मीडिया को capture कर रखा है ये आवाज बहुत करते हैं मगर सच्चाई और हिंदुस्तान हमारे साइड है धन्यवाद